नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, जैसे कि आपको पता है हमने पहले छंद को पढ़ा है। क्या होता है उसमें हमने छंद के दो प्रकार किए हैं, मात्रिक और वार्णिक, और उनके तीन तीन उपभेद भी किए हैं, जैसे कि सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद और अर्ध सममात्रिक छंद। उसी तरह से वार्णिक छंद में भी समवार्णिक छंद, विषम वार्णिक छंद और अर्ध सम वार्णिक छंद। अब हम आ, हमने उसमें मात्रा, लघु, गुरु, स्वर ये सब भी पढ़ा था। लघु स्वर चार हैं, गुरु सात हैं। अब हम कहाँ लघु मात्रा लगेगी, कहाँ गुरु मात्रा लगेगी, इसके विषय से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जो महत्वपूर्ण नियम हैं, उन्हें पढ़ेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं लघु गुरु विचार। कभी-कभी नियम के विरुद्ध लघु वर्ण भी गुरु बन जाते हैं और गुरु वर्ण भी लघु माने जा सकते हैं। नियम क्या है, लघु वर्ण कब गुरु बन जाता है ये देखते हैं सबसे पहले। यानी कि कब छोटा यानी कि एक जो है वो एस बन जाएगा, गुरु बन जाएगा। पहला अनुस्वार युक्त, अनुस्वार यानी कि बिंदु, लघु वर्ण भी गुरु माने जाते हैं। जैसे संतोष, कुंडल, इनमें कैसे रहता है, संतोष में स गुरु हो जाएगा तो भी गुरु हो जाएगा और श एक रहेगा यानी कि लघु। अच्छा, हिंदी भाषा है हमारी, तो हिंदी में भी, हिंदी में है को छोटी की मात्रा है किंतु फिर भी वो क्या रहेगा, गुरु। और द को बड़ी मात्रा है तो वो तो गुरु हो ही जाएगा क्योंकि यहाँ पर अनुस्वार लगा हुआ है, बिंदु लगी हुई है। ठीक है। दूसरा, स्वर रहित व्यंजन से पहले वाला वर्ण यदि लघु हो तो वह गुरु माना जाएगा। जैसे हमने पिछले वीडियो में क्या किया था, अभ्यास, उसमें भ आधा था तो हमने अ को बड़ा किया था। उसी तरह से जैसे अभी हमने संतोष में किया, स आधा न कर दें अगर तो स गुरु हो जाएगा, तो तो गुरु है ही, श भी लघु हो जाएगा। और हिंदी में आधा न अगर कर दें बिंदी हटाकर तो वही बात है, है को छोटी की मात्रा लगी है फिर भी वो आधा न के कारण क्या हो जाएगा, गुरु। ये सेम हम पिछले वीडियो में अभ्यास शब्द में कर चुके हैं। और भी उदाहरण करेंगे जब हम दोहा छंद को पढ़ेंगे या चौपाई छंद को पढ़ेंगे तब इसके और उदाहरण भी करेंगे। एक नियम और है, वो क्या है, विसर्ग युक्त लघु वर्ण भी गुरु हो जाएगा। जहाँ विसर्ग लगी होगी उसमें जो लघु होगा वो गुरु हो जाएगा। जैसे हम लिखते हैं अतः, अतः या दुख, दुख में द को छोटे की मात्रा होती है किंतु विसर्ग लगी हुई है इसलिए वो क्या हो जाएगा, गुरु, और ख लघु ही रहेगा। और उसी तरह से अतः में अ एक आएगा और त भी एक आना चाहिए, किंतु ये गुरु हो जाएगा। कारण क्या है कि विसर्ग लगी हुई है। ठीक है, देखिए एक अनुस्वार हो गया। दूसरा नियम क्या है, स्वर रहित हो जाए, और तीसरा विसर्ग। अब अगला देखते हैं। एक नियम ये है, संयुक्त वर्ण क्ष, त्र, ज, श्र, इनसे पहले यदि लघु वर्ण है, इनसे पहले वाला लघु वर्ण भी गुरु माना जाएगा। जैसे कक्षा। असल में ये जो नियम है, ये नियम स्वर रहित व्यंजन वाले नियम में काउंट हो सकता है, क्योंकि ये संयुक्त व्यंजन संयुक्त व्यंजन है और संयुक्त व्यंजन में क्ष, क जमा श, त्र, त जमा र, ज ज जमा ञ, श्र, श जमा र, तो इससे पहले वाला लघु ही है, इस कारण से स्वर रहित होता है, उसे हम गुरु मान लेते हैं। अब देखिए ज कहाँ यूज होता है, ज यज्ञ, यज्ञ में य लघु होना चाहिए, लेकिन क्योंकि इसके बाद ज लगा हुआ है इसलिए वो गुरु होगा और ज अपने आप में लघु हो जाएगा। और इस तरह का लें, जैसे हम कक्ष, कक्ष में क कैसा रहेगा, गुरु, और क्ष जो है वो लघु, सेम जैसे यज्ञ था। अब इसी कक्ष को अगर हम कक्षा कर दें तो उसी तरह से क गुरु हो जाएगा, क्ष के पीछे क्योंकि आ की मात्रा है इसलिए ये गुरु होगा, नहीं तो अगर क्ष होता तो लघु। ठीक है, एक और बात भी ध्यान रखने की है कि कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है तो चरण के अंतिम लघु वर्ण को गुरु मान लिया जाता है। ऐसा छंद पूर्ति के लिए किया जाता है। जैसे यह विचार परिष्कृत है यदि, इसमें द पर छोटी की मात्रा है, किंतु हम इसको लघु ना मान करके इसको हम गुरु माने तो ही इसकी सोलह मात्राएं पूरी होती हैं। बाकी इस नियम पे आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। इस नियम को हम तब करेंगे जब अधिक ज़रूरत पड़ेगी या आप कमेंट करते हैं तो। इसके बारे में अगर हम पढ़ने लगेंगे तो बहुत से प्रश्न भी उठते हैं और और भी बहुत सी बातें आती हैं जिनके लिए हमें थोड़ा विस्तार में पढ़ना पड़ता है। तो अगर आप इसके बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो कृपया कमेंट करें, हम और विस्तार से इसे करेंगे। ठीक है, देखिए हमने अब इसमें लघु वर्ण और गुरु वर्ण तो पढ़ लिए।
अब इनके नियम भी एक बार दोबारा से मैं आपको रिपीट करवा देती हूँ। जहाँ बिंदु लगा हो, अनुस्वार युक्त हो, तो वो गुरु हो जाता है। जिस अक्षर के बाद, जिस वर्ण के बाद आ, स्वर रहित व्यंजन हो यानी कि आधा अक्षर हो तो उससे पहले वाला गुरु हो जाएगा, जैसे हिंदी में हमने किया था। विसर्ग लगी हो तो उससे पहले वाला गुरु हो जाएगा, जैसे दुख में किया था, छोटे उ की मात्रा है फिर भी हमने उसे गुरु माना था। या फिर संयुक्त व्यंजन हो, क्ष त्र ज श्र में से चारों में से कोई भी हो तो लघु भी गुरु हो जाता है। और एक नियम था कि आवश्यकता पड़ने पर अंतिम वर्ण को, अंतिम लघु वर्ण को गुरु मान लिया जाता है। ये नियम इसके विपरीत भी चलता है कि आवश्यकता पड़ने पर कहीं-कहीं अंतिम गुरु वर्ण को भी छंद पूर्ति के लिए गुरु लघु मान लिया जाता है। ऐसा छंद पूर्ति के लिए होता है। आपसे मैं पहले ही कह चुकी हूँ, अगर नहीं समझ आता है तो कमेंट कीजिए। कई जगह गुरु वर्ण भी लघु हो जाता है, उस पर भी हम विचार करेंगे। अभी हम गण विचार करते हैं। पहले गण विचार क्या होता है उसके लिए आपको पहले गण समझना होगा। गण होता है समूह। छंद शास्त्र में छंदों की परिभाषा आदि की सुविधा के लिए वार्णिक छंदों में तीन वर्णों के समूह को गण माना गया है। और गण कुल कितने हैं? आठ। आठ गण हैं। इनका परिचय कराने से पहले मैं आपको एक सूत्र बताना चाहूंगी, वो है य माता राज भान स लगा। य माता राज भान स लगा, आपको लिखा हुआ दिख भी रहा है इसमें। जो गुरु है उस पर गुरु का निशान है, य लघु है तो लघु है, माँ गुरु है, ता गुरु है, रा गुरु है, ज लघु है, तो ये निशान लगे हुए हैं। अब हम इनके गणों को कैसे पढ़ते हैं। पहला य माता, पहले तीन ले लीजिए। य माता, तो ये क्या बन गया? यगण। जहां से शुरू हो रहा है हम उसको यगण कह रहे हैं, जहां से शुरू हो रहा है उसी से ही उसका नाम हो जाएगा। फिर माता र मगण, ता राज तगण, रा जय भा रगण, ज भा न जगण, भा न स भगण, न स ल नगण, स ल गा, स ल गा सगुण, सगण सॉरी, ठीक है। अंतिम गुरु। क्लियर? गणों के सूप को रटने की अपेक्षा हमें क्या करना चाहिए, इसके जो ये सूत्र है य माता राजा भान स लगा, इसे याद कर लेना चाहिए और इनके हमें जो निशान है वो अपने आप ही आ जाएंगे।
ठीक है, समझने में समय लगता है, लेकिन बार समझ आ जाए तो बिल्कुल उतना आसान लगता है जैसे दो और दो मिलकर चार हो जाते हैं। दो जमा दो हमें सूत्र आता है, दो जमा दो चार हो जाते हैं। उसी तरह से छंद में यदि आपको सूत्र आता है तो आपका बिल्कुल आसानी से दिमाग में सब चीज़ फिट हो जाएंगी। आपको दोबारा से उसको कभी सरसरी नज़र से देखना होगा, याद करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ याद हो जाएगा। देखिए अब इस सूत्र में हमने क्या करना है, अगर किसी गण को पहचानना है, जैसे मान लो भगण को जानना है तो भा न स, पहला गुरु, उसके बाद लघु और फिर लघु। ठीक है, सूत्र से हमें कई चीज़ें समझ आ जाती हैं, जैसे तगण का पता लगाना है तो ता राज, तार गुरु, रा गुरु, ज लघु। ठीक है, अब देखिए मात्रा गण क्या होते हैं। चार मात्राओं के समूह को मात्रा गण कहते हैं। ये संख्या में कुल पांच हैं। अभी हमने ऊपर क्या किया था, ऊपर हमने इस सूत्र के अध्ययन किया, इस सूत्र को अध्ययन किया था, उसके आधार पे हमने निकाला था। अब हम मात्रागण देख रहे हैं। मात्रागण क्या होते हैं, चार मात्राओं के समूह को मात्रागण कहते हैं और ये संख्या में कुल पांच हैं। बस यही एक नियम है, इसको समझ लीजिए, उसके बाद दोहा चौपाई छंद हो जाएगा शुरू हमारा। ठीक है, नहीं समझ आए तो प्लीज़ कमेंट कर देना और मैं आपको दोबारा से और विस्तार में समझाऊंगी, आपको अच्छे समझ आ जाएगा। देखिए सर्व गुरु, जिसमें सभी गुरु हैं, ठीक है, सभी गुरु होते हैं जिसमें, आदि गुरु जिसमें पहला गुरु हो, बाकी दो लघु हो। अच्छा, मध्य गुरु जिसके बीच में गुरु आए, आसे पासे के लघु हो। ठीक है, अंत गुरु जिसमें अंतिम गुरु हो और पहले दो लघु हों, और सर्व लघु जिसमें सभी लघु हों। क्लियर, ये चीज समझ आ जाएगी। सर्व गुरु, सर्व लघु, आदि गुरु, मध्य गुरु, अंत गुरु। क्लियर, इसमें दिख रहे हैं आपको, जैसे आदि सर्व गुरु किसमें है बताइए आप, ऊपर वाले में सर्व गुरु हैं मगण में, सभी गुरु आ रहे हैं। आदि गुरु किसमें है, आदि गुरु बताइए, भगण में। उसके बाद मध्य गुरु किसमें है बताइए, जगण में, ज भा न, आदि मध्य गुरु हो गया। अंत गुरु किसमें है, अंत गुरु है सगण में, अंतिम जो है ज सगण, स ल गा गुरु आ गया। और सर्व लघु किसमें है, सर्व लघु है नगण में, न स ल, तीनों लघु। समझ आया कुछ? नहीं समझ आया तो दोबारा समझा देंगे, ठीक है। आप ध्यान से इसको दो तीन बार देखेंगे ना इस वीडियो को, बिल्कुल आराम से समझ आ जाएगा। अब मैं आपको करवाती हूँ चौपाई छंद। चौपाई छंद में क्या नियम है? पहला नियम सोलह मात्राएं। ये एक सममात्रिक छंद है, सोलह मात्राएं होती हैं। सममात्रिक आपको बताया था पिछले वीडियो में, अगर आपको पिछले वीडियो देखना है तो ऊपर आप I card में देख सकते हैं, उसमें आपको सारी चीज़ अच्छे से दिखाई दे जाएंगी। या फिर वीडियो के एंड में भी आपको स्क्रीनशॉट मिलता है, उसमें चौरस से खाने में वीडियो बना हुआ दिखता है ना, उसको आप किसी उंगली से छुएंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप उसको देख पाएंगे। चलिए चौपाई करते हैं। सोलह मात्राएं होती हैं, सममात्रिक छंद है, इसके प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। चरण के अंत में जगण या तगण नहीं होना चाहिए। जगण या तगण नहीं होना चाहिए का मतलब क्या है? मात्राएं लघु गुरु लघु या गुरु गुरु लघु न आए। एक और बात भी ध्यान रखने की है, समकल के बाद समकल तथा विषमकल के बाद विषमकल आना चाहिए। ठीक, अब यहाँ प्रश्न करेंगे समकल क्या होता है, विषमकल क्या होता है। समकल के अभिप्राय है सम संख्या वाली मात्रा यानी कि दो या चार मात्राओं का समूह, और विषमकल का है संख्या वाली मात्रा यानी कि तीन मात्राओं का समूह। समकल को पहचानने की विधि एक ये भी है कि दूसरी मात्रा, तीसरी मात्रा या चौथी मात्रा पांचवी मात्रा से मिली हुई नहीं होनी चाहिए, ये सेम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब आपको मैं बताऊं अगर तो मानस में जो कि तुलसी जी ने लिखा हुआ है, देखिए बच्चे ये बहुत बड़ी गलती करते हैं, वाल्मीकि ने जो लिखी थी वो रामायण लिखी थी जो लौकिक संस्कृत में है, और मानस रामचरितमानस तुलसीदास जी ने लिखी थी जो कि साहित्यिक अवधि में है। साहित्यिक अवधि में मानस लिखा गया और लौकिक अवधि में क्या लिखा गया, देसी अवधि में पद्मावत लिखा गया जो कि जायसीम ने लिखा। अब ये दोनों रचनाएं चौपाई छंद में, इन दोनों रचनाओं में चौपाई छंद का बहुत ज़्यादा प्रयोग है। देखिए जायसी का उदाहरण लें, सरवर तीर पद्मिनी आई, खोपा छोरी केस मुकुलाई, ससीमुख अंग मलय गिरिबासा, नागिन झांपी लीन चहु पासा। अब इनमें आप मात्राएं देख रहे हैं, पिछले वीडियो में मैंने आपको मात्राएं लगानी सिखाई थी। इसने क्या बताई है बात कि लास्ट में क्या नहीं होना चाहिए, अंत में जगण और तगण नहीं होना चाहिए। देखिए चारों में जगण और तगण किसी में भी नहीं है, नहीं है ना। और गिनती करें तो एक दो तीन चार, सरवर की चार मात्राएं, तीर की तीन मात्राएं, गुरु लघु, पद्मिनी, पद्मिनी की पांच मात्राएं, ठीक है। आ ई में दोनों ही बड़े हैं तो दो दो चार मात्राएं, कुल मिलाकर हो गई सोलह मात्राएं। इसी तरह से बाकी में भी सोलह सोलह मात्राएं बनेंगी, सोलह चौके चौंसठ, कुल चौंसठ मात्राएं हो गई। तो ये हो गया हमारा चौपाई छंद। एक बार इसे ध्यान से पढ़ लीजिए, नहीं समझ आए तो दोबारा बताएंगे। मैं बार बार कह रही हूँ कि दोबारा से कर लेंगे अगर आपको समझ नहीं आता है तो। इस तरह के आपको और भी बहुत से उदाहरण मिल जाएंगे, जैसे हनुमान चालीसा में है, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। बहुत बहुत उदाहरण मिल जाएंगे क्योंकि बहुत प्रसिद्ध है चौपाई छंद। चार पाए सोलह मात्राएं, ठीक है। अगला करते हैं दोहा छंद। दोहा छंद बहुत बहुत प्रसिद्ध है, जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनकी भी जुबान पर बहुत से दोहे आ जाते हैं। देखिए ये मात्रिक अर्धसम छंद है। आपको पिछले वीडियो में अर्धसम छंद कौन से होते हैं ये बताया था, जिसमें विषम और सम चरणों में अलग-अलग मात्राएं होती हैं। वही बात, इसमें कुल चार चरण हैं। इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। इस प्रकार इस छंद की हर पंक्ति में कितनी मात्राएं हो गई? चौदह। तेरह जमा ग्यारह चौबीस, <laughs> सॉरी मैंने चौदह बोल दिए, चौबीस आएगा। इस प्रकार इस छंद की प्रत्येक पंक्ति में चौबीस मात्राएं होंगी। कैसे? तेरह जमा ग्यारह चौबीस, उसके बाद दूसरे और चौ सॉरी तीसरे और चौथे चरण में भी तेरह जमा ग्यारह चौबीस, कुल मिलाकर अड़तालीस। प्रत्येक पंक्ति के अंत में यानी कि दूसरे और चौथे चरण के अंत में लघु होना जरूरी है। उदाहरण पिछले वीडियो में हमने किया था, करत करत अभ्यास ते जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। किया था ना ये, इसकी हमने मात्राएं भी लगाई थी। तो इसी को करने की बजाय मैं सोच रही हूँ कि किसी और उदाहरण को ले लेते हैं। मेरी भवबाधा हरो राधा नागरी सोए, जा तन की झाई परै श्याम हरित दुति होए। मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि कबीर दास के, रहीम के इस तरह के दोहे लें जो आपने पहले से पढ़े हुए हैं, ताकि मात्राएं आपको अच्छे समझ आएँ। तो आप अपनी कॉपी में रहीम के, कबीर दास के जो भी आपके सिलेबस में है या आउट ऑफ सिलेबस भी आप कहीं से भी दोहे उठाइए और उसमें मात्राएं लगाइए, तो आपको दोहा छंद और चौपाई छंद का भी आप इसी तरह से उदाहरण लीजिए, जैसे अवधि एक अति लघु जानी, सा अभिमान तुम तात बखानी, वीरोचित या अभिमत नाही।
अतिशय जनी जानो मन माही, ये चौपाई का उदाहरण है। दोहों के उदाहरण तो जितने निकालें उतने ही कम है, जितने आप याद करें, जितने याद आ, सुने हुए हैं उन सब में ही क्या मिलेगा, तेरह जमा ग्यारह चौबीस मात्राएं पहले और दूसरे में, उसके बाद तीसरे में तेरह जमा ग्यारह और चौबीस मात्राएं, कुल मिलाकर अड़तालीस मात्राएं। अब जो हम कर रहे थे इस उदाहरण को कर लेते हैं। मेरी में दो दो मात्राएं चार मात्राएं होगी, भ व भव दो मात्राएं हो गई कुल। बाधा गुरु गुरु, हरऊ ह एक रऊ दो यानी कि गुरु। राधा, राधा में भी गुरु गुरु यानी कि चार मात्राएं। नागरी, ग में भी एक री आगे की मात्रा है तो एक और ना में गुरु। सोय में गुरु और जा तन की पर है, जा गुरु तन लघु लघु की में गुरु, झाई दोनों गुरु हो गए। परै में प पर एक यानी कि लघु, रे पर गुरु मात्रा। श्याम हरित दुति होए, श्याम में गुरु और लघु या म, ठीक है। हरित ह एक, र को भी एक और त को भी लघु। दुति छोटे की मात्रा है तो गुरु सॉरी लघु, और ती में भी छोटी की मात्रा है तो लघु। हो, हो को गुरु और य को लघु, कुल मिलाकर हो गई चौबीस मात्राएं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। कुछ नहीं समझ आया तो आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो भी चीज़ डिटेल में करना चाहें उसके लिए भी कमेंट कर दें, और अगर सही लगे तो प्लीज़ शेयर भी ज़रूर करें। धन्यवाद।